हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका Gadgets tech info में। आज मैं आपके लिए एक घरेलू आटा चक्की लेकर आया हूं और ये हमारे पास डिलीवर हो चुकी है और इसकी unboxing और सेटिंग, इंस्टॉलमेंट और इसका प्रैक्टिकल डेमो सब कुछ आपको करके मैं दिखाने वाला हूं। साथ ही मैं आपको बताऊंगा कि आपके लिए कौन से स्टाइल की चक्की आपके लिए ज़्यादा सही रहेगी, जो अलमारी कवर्ड में आती है वो ज़्यादा सही है या फिर जो पत्थर ग्राइंडर के साथ आपको मिलती है मिक्सी की तरह बनावट में वो ज़्यादा सही है। फिलहाल जो मैंने आपके लिए unboxing शुरू की है यह है technopure की आटा चक्की है, जो कि आ, मिक्सी स्टाइल में है ये, जैसे मिक्सर ग्राइंडर होता है कुछ उस तरह की है और ये ओपन है, मैनुअल है, इसमें ऑटोमेटिक सिस्टम आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो चलिए फटाफट मैं इसे खोल देता हूँ और इसके कार्टून को निकाल कर आपको मैं सबसे पहले तो इसकी डिज़ाइन और इस चक्की को दिखाता हूँ, जो कि technopure मैंने ऑनलाइन मंगवाई है और काफ़ी अच्छे से पैक करके इसे भेजा गया है। कई लेयर्स की इसमें कार्टून पैकिंग है, जैसा कि आप देख ही रहे हैं कि काफ़ी मजबूती से पैक होकर आया है। वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखें, क्योंकि पूरे वीडियो में थोड़ा सा टाइम आपका लगेगा, वीडियो थोड़ा लंबा रहेगा, लेकिन इसमें आपको फुल इन्फॉर्मेशन इस टाइप की चक्की की मिल जाएगी। तो कार्टून की पहली लेयर हमने खोल ली है और ओपन करते हैं और इसमें मुझे दूसरा कार्टून दिख रहा है, इसे भी मैं बाहर निकाल लेता हूँ। मैंने थोड़ा इत्मीनान से वीडियो बनाया है क्योंकि मैं चाहता हूँ कि आपको हर एक जानकारी कन्फर्मली मिल जाए और आपको लेते वक्त ये कभी भी डाउट ना हो कि हमें और क्या इसमें जानना ज़रूरी रह गया है। तो इसके अंदर से एक कार्टून और निकला है। तो चलिए दो पार्ट हमने एक कार्टून से निकाले हैं, एक बड़ा कार्टून और एक छोटा कार्टून इसके अंदर से निकला है। मेरे ख्याल से छोटे कार्टून में इसका हॉपर वगैरह होगा और बड़ा कार्टून चूँकि काफ़ी वजन है तो उसमें ज़रूर आटा चक्की होगी। लगभग इस पूरे कार्टून का वेट मुझे 30 किलो या 32 किलो के आसपास लगा और काफ़ी वजन था ये। तो चलिए फटाफट अभी हम इस कार्टून को भी ओपन कर लेते हैं और इसे भी खोलते हैं और इसके अंदर से हमारा जो आटा चक्की है उसे बाहर निकालते हैं। तो फटाफट हमने इसके सारे लेयर्स कट कर दिए हैं और अब हम इसे ओपन करेंगे, इसका प्लास्टिक हटाएंगे और इसकी कार्टून सेल्स को काटेंगे और फिर इसे ओपन कर लेंगे। हर जगह आपको आ, आ, लिखा हुआ कार्टून में मिल जाएगा कि आटा मेकर लिखा हुआ है और इसमें इसकी कुछ मैनुअल से जानकारी दी गई है। वैसे तो मैं आपको जब इसका इंस्टॉलेशन करूँगा तो सारी चीज़ें मैं खुद आपको बता दूंगा, लेकिन मैं आपको कार्टून दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ कि ये भी काफ़ी सेफली पैक होकर अंदर का कार्टून आया है और इसके बाहर का भी कार्टून बहुत अच्छे से पैक होकर आया था। कहीं कोई डैमेज होने की संभावना इसमें आपको नहीं मिल सकती है। पैकिंग काफ़ी अच्छी करते हैं। इसको मैंने फ़्लिपकार्ट से बाय किया था, हालांकि आप किसी भी साइट से कर सकते हैं, हर जगह रेट अलग-अलग मिल जाएंगे। आपको करीब पंद्रह हज़ार से दस हज़ार के बीच में ऐसी आटा चक्की आसानी से मिल जाएंगी। और आपको किस समय किस कंपनी के किस ब्रांड में कौन सा ऑफर चल रहा है उसी प्रेजेंट टाइम में ही पता चलता है। तो मैंने इस आटा चक्की को बाहर निकाल लिया है और अब मैं आपको दिखा रहा हूँ इसे।
अब इसे मैंने बाहर निकाल लिया है। अकेले इस आटा चक्की का वज़न ही करीब मुझे 25 किलो से ऊपर लग रहा है, काफ़ी वज़न है ये। और अगर इसके ब्रांड पे ध्यान दें तो इसमें कुछ टिन्नी मिल लिखा हुआ है। हाँ, टिन्नी मिल। हाँ, बहुत सारी कंपनियाँ इसे बनाती हैं और लोकल मैन्युफैक्चरर बनाते हैं और ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में भी ये आपको आसानी से मिल जाएगा, दुकानों में भी मिल जाएगा। तो चलिए फटाफट मैं इसके बीच का हिस्सा खोलने की कोशिश कर रहा हूँ और इसके जो भी पार्ट्स है वो भी आपको दिखाने की कोशिश करूँगा। और चारों तरफ से मैंने आपको घुमा घुमा कर इसे दिखाया है कि ये कैसे इसका साइज़ है, कैसे इसको रखना है, और मैं ये भी दिखाने की कोशिश करूँगा कि इसके साथ क्या-क्या मिला हुआ है। तो जहाँ पे मैं ये बोल्ट कस रहा हूँ, इसके चारों कोने में एक एक बोल्ट कसा हुआ रहता है, जिससे इसका ये पत्थर वाला हिस्सा जो रहता है, इसमें पत्थर इस्तेमाल होता है और उसको असेंबल किया जाता है। और ये पत्थर वाली आटा चक्की दोस्तों, इसमें इसको लेने का एक फ़ायदा ये है कि आप इसमें हर चीज़ ग्राइंड कर सकते हैं। आप दलिया से लेकर दाल, मसाले या आटा, मैदा, आटा चावल या ऐसी कोई चीज़ नहीं है जो आप इसमें ग्राइंड ना कर सकें। हालांकि अगर आप स्टील प्लेट वाली वो जो अलमारी की तरह फ्रिज की तरह आती है उसको लेते हैं तो उसमें आपको बेहद ही कम ऑप्शन अवेलेबल मिलते हैं ग्राइंड करने के। तो उसकी जगह में पत्थर वाली आटा चक्की आपके लिए ज़्यादा बेटर है। आप कुछ भी इसमें पीस सकते हैं। हालांकि उस चक्की में आपको जाली बदलनी होती है, उसमें आपको बहुत सारे ऑप्शन नहीं मिलते। अब देखते हैं इसके साथ क्या-क्या मिला है। एक मुझे कुछ बैग टाइप का निकला है इसमें, एक इसमें गारंटी कार्ड लिखा हुआ है। और देखते हैं ये चार व्हील हैं जो शायद नीचे इस मिक्स आटा चक्की में लगाए जा सकते हैं। इसमें कुछ और पार्ट्स है, इसका कहाँ पे क्या इस्तेमाल होगा वो भी हम देखेंगे। यह इसका हॉपर के ऊपर का ढक्कन है जिससे हॉपर को बंद करते हैं, और वो सामने आपके हॉपर है। तो अब हम इसे असेंबल करके आपको दिखाएंगे कि असेंबल कैसे करना है इसको, और उसके बाद इस्तेमाल कैसे करना है, और कौन सा साइज़ कहाँ पे फिट करना है, सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। पहले ही मैंने आपको बताया था वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है, लेकिन आपको पूरी जानकारी इस वीडियो में मिलेगी। अगर आपने पूरा वीडियो देख लिया तो फिर शायद आपको दोबारा से इसे रिपीट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो जैसे कि मैं बता रहा था कि पहले से इसमें स्टैंड लगे हुए हैं, आप चाहें तो इन्हें हटाकर अपने व्हील से सेट कर सकते हैं, तो आसानी से आप फर्श में इधर से इधर उसे खिसका सकते हैं। उठाने में काफ़ी वजन है तो व्हील लगा के आप खिसका सकते हैं। हालांकि मैं व्हील का इस्तेमाल अभी नहीं करूँगा क्योंकि मुझे ऐसा कुछ खास इधर से उधर उसको करना नहीं है। व्हील लगने से ये भी प्रॉब्लम होगी कि ये हो सकता है अगर वाइब्रेट करे या चले तो इधर उधर खिसके भी। तो मैंने ये छोटा पैकेट खोल लिया, इसमें से मुझे एक प्लास्टिक का जो बोल्ट टाइप का मिला है और इसमें एक पत्ती दी हुई है जिससे हम गेहूं को कम ज़्यादा गिरने में कर सकते हैं। उसे इसके हॉपर में फ़िट किया जाता है। और जितना भी सामान है बहुत आसानी से आप इसे असेंबल कर सकते हैं। ये ब्रश है जो आप बाद में आटा चक्की की सफाई के काम आएगा, आप उससे सफाई कर सकते हैं। और इसका हैंडल है जो कि आपको यहाँ पे सेट करना होगा, जहाँ से आप इसकी अनाज की मोटाई और पतलाई सेट कर सकते हैं, कितना पतला चाहिए कितना मोटा चाहिए। वही स्लाइड है ये और इसको आसानी से सेट कर दिया जाता है। मैं भी आपको सेट करके भी दिखाऊंगा। एक सामने की तरफ इसमें दिया हुआ है होल, उसी में से कस देना है।
और उसके बाद इस तरह से इसे घुमाना है और इसमें लास्ट में एक पिन लगी हुई है। पिन जो है जीरो साइड से स्टार्ट होती है और आगे आप जितना पतला करना चाहें वहाँ तक कर सकते हैं। तो एक बार मैं आपको इसका चैम्बर भी खोल के दिखा देता हूँ, इसका पत्थर भी आपको दिखा देता हूँ कि किस साइज़ का पत्थर लगा हुआ है और कैसा होता है वो वो भी आपको मैं दिखाना ज़रूरी समझता हूँ तो दिखा देता हूँ। तो इसमें एक छोटा सा पत्थर ऊपर दिया हुआ है, एक नीचे दिया हुआ है और इस पत्थर की जो कैपेसिटी बताई जाती है वो लगभग आठ से दस साल बताई जाती है, उसके बाद आप चेंज करा सकते हैं। और जो इसका पत्थर का और ये खाँचे टाइप को आप दिख रहे हैं, ये वही सीड्स होती हैं जिससे अनाज पीसा जाता है, जिसे हम टकाई बोलते हैं। ऐसे टका हुआ पत्थर रेडी आपको मिलता है। अब मैंने जो हॉपर है, हॉपर का मुँह जो पहले आगे की तरफ था उसको मैं आगे की तरफ से हटा के इसे बगल की तरफ कर दूंगा, क्योंकि ज़्यादा आसान रहेगा। आप किसी भी साइड अपने हिसाब से फिट कर सकते हैं, इससे कोई लेना देना नहीं है कि इसका आप आटा गिरने का जो आगे का मुहाना है वो आप किसी भी साइड में सेट कर सकते हैं। चाहे तो पीछे कर दें, बगल में कर दें या सामने कर दें। सामने थोड़ा स्टार्टिंग असेंबली है, लाइट्स वगैरह हैं, तो आटे की धूल जमा होगी और आ, हमें जो हमारा आटे का पात्र होगा उसको रखने में भी दिक्कत होगी, इसलिए हमने इसे साइड में कर दिया है, जो कि आसानी से इसको यूज कर सकते हैं। तो चारों बोल्ट हमने इसमें दोबारा से कस दिए हैं और अब इसके हॉपर को हमें सेट करना है, तो हम फटाफट इसे भी असेंबल कर लेते हैं। इस तरीके से तो इसे चक्की में लगाना है और इसके ऊपर से ये हॉपर को यहाँ पे फिक्स करना है। हालांकि इस प्लास्टिक के आ, अंदर ही एक अलग से और एक बोल्ट लगा होता है जिसे हमें बाहर निकाल लेना है घुमा के, और वो हॉपर के ऊपर से लग जाएगा। ये जैसे कि मैं निकाल रहा हूँ, हाँ, इस, इसको नीचे से लगाना है और उस बोल्ट को ऊपर से कस देना है, तो ये <clears throat> आसानी से इसके में फिट हो जाएगा। ये पार्ट आपका प्लास्टिक का ही रहता है और शायद प्लास्टिक का ही होना चाहिए क्योंकि उसकी पकड़ अच्छी होती है और मजबूत होती है और सील पैक भी हो जाती है। तो ऐसे इस तरीके से हमने इस हॉपर को यहाँ पे सेट कर दिया है। अब हमेशा याद रखना है कि आपको मोटर जब भी चालू करना है तो इसको जीरो पे ही रखना है। फिर जैसे जैसे आपको चाहिए हो अनाज के हिसाब से इसको आगे खिसका के अनाज अपना पतला कर लेना है या मोटा कर लेना है, लेकिन हमेशा बंद करने से पहले और स्टार्ट करने के पहले आपका जो पत्थर फिटिंग साइज है वो जीरो पर ही होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आपने गेहूँ पीसते पीसते अचानक से बंद कर दिया दोबारा वहीं से स्टार्ट कर दिया। ये जो साथ में एक बैग मिला था, ये हाँ, ये इस आटा चक्की का कवर है। आप इस्तेमाल करने के बाद आसानी से इस कवर से पूरी आटा चक्की को ढक सकते हैं। और एक पैकेट और इसमें, इसे भी खोल के देखते हैं इसके अंदर क्या है। ये कपड़ा है, हाँ, ये एक कपड़ा है जो कि हम इसके जहाँ से आटा गिरेगा उसके मुहाने पे इसे सेट कर देंगे और ये आसानी से इलास्टिक लगा हुआ है इसमें और ये यहाँ पे सेट हो गया। आप चाहें तो घर में अपनी मशीन से बड़े साइज़ का कपड़ा भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जो आपके लिए कंफर्ट हो कि आटा आपको कैसे चाहिए, कहाँ पे स्टोर करना है। ये कपड़ा काफ़ी छोटा है, अगर आप इसको इस्तेमाल करेंगे तो इसके नीचे आपको थाली या छोटा भगोना या कुछ छोटा पात्र रखना होगा। अगर आप किसी ऊंचाई में मशीन को रखते हैं, चक्की को रखते हैं, तो नीचे अगर कंटेनर रखना चाहते हैं तो आपको शायद कपड़ा भी इसका बढ़ाना होगा, जो आप अपने हिसाब से अपनी घरेलू मशीन में सिलकर तैयार कर सकते हैं और आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें जो लाल बटन दिया हुआ है सिर्फ इसलिए दिया है कि कभी आपकी चक्की जाम हो जाए तो आप इसको दबाइए, चक्की दोबारा से चल जाएगी। जैसे कभी अनाज फंस गया या पावर कम हो गया तो लाल बटन दबाएंगे, चक्की चल जाएगी। और जो बीच में बटन दिया हुआ है उससे चक्की ऑन ऑफ होगी। और लास्ट में किनारे में इसकी लाइटिंग इंडिकेटर है। और यह हॉपर का ढक्कन मैंने फिट कर दिया और ये लगभग लगभग मशीन पूरी असेंबल्ड हो गई है।
अब इसे मैं आपको चलाकर दिखाऊंगा कि आटा इसमें से कैसे तैयार करना है और कैसा आटा आता है और किस तरीके से मशीन चलती है। यह इसका वायर है, काफ़ी अच्छी लेंथ है वायर की, आप चाहें तो लगभग पाँच सात फुट दूर भी बोर्ड से रख के इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। चारों तरफ से एक बार मैं फिर आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ पूरा असेंबल्ड होने के बाद कि आपको यह आटा चक्की कैसे दिखाई देती है और आसानी से आप इसे निकाल सकते हैं, लगा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम इसमें होने वाली नहीं है। इसमें जो मोटर दी गई है वो 1.38 HP की दी गई है, जो लगभग डेढ़ HP के बराबर है और लगभग एक घंटे में आप इसमें 12 किलो गेहूं का आटा पीस सकते हैं। 12 किलो गेहूं का आटा आप इसमें एक घंटे में पीस सकते हैं और करीब 200 वोल्टेज तक में आप इसे चलाइए। अगर वोल्टेज ज़्यादा डाउन है, 200 से नीचे है तो आप इस्तेमाल ना करिए। अगर वोल्टेज 300 के ऊपर है तब भी आप इस्तेमाल ना करें, तो आपका आपकी आटा चक्की का जो मोटर है वो काफ़ी सुरक्षित रहेगा। तो वोल्टेज का यहाँ पे ज़रूर ध्यान दीजिए और हो सके तो घर में एक मल्टीमीटर रखिए। तो अभी हमने इसे स्टार्ट कर दिया है और आप देख पा रहे होंगे कि ये किस तरह से आटा ग्राइंड कर रहा है। लगभग मैंने ये वन शॉट में ही इसमें 40 किलो आटा पीस डाला है लगातार टेस्टिंग करने के लिए और अलग-अलग जगह में मैं इसे डाल के स्टोर भी कर रहा हूँ। और बिल्कुल खुला मैंने इसे चलाया हुआ है ताकि आपको पूरी तरीके से दिखाई दे सके। जैसे कि आप देख रहे होंगे कि इसमें थोड़ा आटा उड़ भी रहा है, तो ऐसे में हम कंटेनर का इस्तेमाल करते हैं और कपड़ा थोड़ा और लंबा कर लेते हैं तो ये आटा उड़ेगा नहीं। अभी हालांकि हवा भी बाहर से तेज़ आ रही है इसलिए थोड़ा ये उड़ रहा है, नहीं उड़ता नहीं है। तो मैंने अभी आपको डायरेक्टली डेमो दिखाया था, लेकिन उसके पहले हमने इसे चलाने के पहले थोड़ा पूजा पाठ किया था, जो कि शायद है हर धर्म में अलग-अलग तरीके से लोग करते हैं। तो बाकायदा हमने इसका पूजा पाठ करके ही इसे चलाया था और कन्याओं से ही पहले अनाज इसमें डलवाया था, क्योंकि ऐसा हम मानते हैं कि शायद पूजा करके या कन्या के द्वारा इसका उद्घाटन करा के इस्तेमाल करेंगे तो काफ़ी दिन तक ये हमारे साथ रहेगा, काफ़ी टाइम तक हमारा साथ देगा। तो यहाँ पे मैंने आपको हर चीज़ दिखाने की कोशिश की है कि आप भी अपने घर में नए सामान का कम से कम उद्घाटन पूजा के साथ ही करें तो आपके लिए भी अच्छा होगा। हो सकता है आपका जो सामान है, जो आटा चक्की है या जो भी आप ख़रीदते हैं वो लॉन्ग टाइम तक आपके साथ बना रहे। तो हमने यहाँ पे इसकी पूजा लगभग लगभग कंप्लीट कर ली है और इसके हॉपर में कुछ दाने हमने कन्याओं से भी डलवा दिए हैं और हम इसे अब स्टार्ट करेंगे। पहले मैंने जो आपको दिखाया था डायरेक्टली बीच में से ही चलता हुआ छोटा सा पार्ट दिखा दिया था। अभी हम इसको मैनुअली आपके लिए दोबारा से स्टार्ट करके दिखाएंगे और अच्छे से आपको बारीकी से हर चीज़ सेट करना भी सिखाएंगे कि कहाँ से आपको अनाज मोटा करना है, कहाँ से पतला करना है। ये इसमें ऑन ऑफ की बटन दी गई है, इसको इधर करते ही ये स्टार्ट हो गया है और इसके हॉपर्स में हमने गेहूँ भर दिया है और नीचे से अभी हमने इसके हॉपर को बंद करके रखा है। और अब हम चेक करते हैं कि आटा की मोटाई या पतलाई कैसे क्या करना है। जैसे ही आपकी मशीन ऑन हो जाती है तो हॉपर के जस्ट नीचे जो पत्ती लगी होती है उसको खिसका के आपको अनाज गिरते हुए आ, फिर आपको अपना स्लाइड घुमाना है। मैं भी आपको स्लाइड घुमा के भी दिखाऊंगा कि हमने इसे कितने नंबर पे आके चलाया हुआ है। हर मशीन में वैसे अलग-अलग नंबर दिए होते हैं और आप अपने हिसाब से ही उसको सेट कर सकते हैं।
पहले तो मैं ये देख रहा हूँ कि हमें आटे की पत्ता मोटाई या कितना पतला कैसा क्या है वो चेक करना है। स्टार्टिंग में जो आप टेस्टिंग के दौरान आपका जो आटा होता है मोटा पतला जैसा भी आपको सेट करने के टाइम में निकलता है, उसे वापस से हॉपर में डाल दीजिए। जब आपका हॉपर पूरा फिनिश होगा तो वो भी साथ में पिस के बराबर निकल जाएगा। तो आटा हम इसमें बहुत ही बारीक पीस सकते हैं या हमें जिस तरीके का चाहिए उस तरीके का भी पीस सकते हैं। यही पत्ती मैंने आपको बताया था कि जब भी आप आटा डालें तब इस पत्ती को पूरा बंद रखें और जब मशीन चालू हो जाए तब पत्ती ऑन करें और धीरे धीरे अपना स्लाइड घुमाएं। वही ब्लैक कलर कलर की जो स्लाइड आपको दिख रही है उसे कितना पतला करना है उस हिसाब से उसको घुमाते जाना है। हमने छोटे से अभी एक भगोने में आटा को स्टोर करना शुरू किया है। हालांकि अगर आपको ज़्यादा आटा पीसना होगा तो मशीन भी आपको ऊंचाई में रखनी होगी और नीचे कंटेनर भी बड़ा लगाना होगा। जब आप गेहूं पीस रहे हैं और वोल्टेज आपके यहाँ पर्याप्त है तो आप पूरा हॉपर का मुंह पूरा खोल सकते हैं, यानी जो पत्ती होती है उसे बीचों बीच पूरा कर दें। और ये जो स्लाइड है इसमें मैंने इसे लगभग छः नंबर पर रखा हुआ है। छः नंबर पर गेहूँ का आटा बिल्कुल फिट आता है। बाकी आप आटा को हाथ से में से चेक करके कैसे करना है वो कर सकते हैं।